नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
न्यायालय में नौकरी के लिए 28 अतिरिक्त पदों के साथ आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाई। जय हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने अधीनस्थ अदालतों में नौकरी पाने के लिए इच्छुक उम्मीदवार 31 अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं। हाईकोर्ट ने आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि बढ़ाई है। इसके साथ अठासी अतिरिक्त पदों को भी बढ़ाया गया है। इनमें बयालीस पद क्लर्क, तीन पद प्रोसेस सर्वर के, इक्कीस पद सेवादार, चौकीदार और सफाई कर्मी, सत्रह पद आशुलिपिक के और पाँच पद ड्राइवर के बढ़ाए गए हैं। इससे पहले चार सौ चौवालीस विभिन्न पद भरने के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। शिमला में खत्म होगी लो प्रेशर की समस्या, सबको मिलेगा बराबर पानी। जय हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के हजारों पेयजल उपभोक्ताओं को अब पानी के कम प्रेशर की शिकायत नहीं रहेगी। इसके लिए शहर में बिछने वाली सभी नई पेयजल लाइनों में ऑटोमेटिक प्रेशर वाल्व लगाए जाएंगे। इन वाल्व से सभी पाइप लाइनों में एक समान प्रेशर से पानी की सप्लाई होगी। 16 अक्टूबर को हिमाचल के धर्मशाला आ सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 अक्टूबर को धर्मशाला आ सकते हैं। हालांकि अभी उनका यह कार्यक्रम फाइनल नहीं हो पाया है। आपको बता दें कि हिमाचल सरकार की ओर से मोदी के धर्मशाला आने का न्योता दिया गया है। इस बारे में अभी गुरुवार को स्थिति स्पष्ट हो सकती है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को ऊना और चंबा में दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे। बिलासपुर की रैली के बाद मोदी अब ऊना और चंबा में चुनावी शंखनाद करेंगे। ऊना में स्थानीय रूटों पर अब तेरह अक्टूबर को नहीं चलेंगी एचआरटीसी की बसें, शिमला में यात्री हुए परेशान। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के चलते हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के स्थानीय रूटों पर हिमाचल पथ परिवहन निगम की बसें नहीं चलेंगी। इससे यात्रियों को खासी दिक्कतें का सामना करना पड़ेगा। ऊना में होने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के लिए निगम की करीब 400 बसें जिले व जिले से बाहर लोगों को लाने के लिए जाएंगी। इसके लिए निगम के अन्य डिपो से भी बसें मंगवाई गई है। आपको बता दें कि गुरुवार को सरकारी कार्यालय खुले होने के कारण कर्मचारियों को कार्यालय पहुंचने में खासी परेशानी झेलनी पड़ सकती है। शहर में अतिक्रमण को रोकने के लिए लगाए जाए सीसीटीवी कैमरे। जे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने शिमला शहर में अतिक्रमण को रोकने के लिए उपयुक्त जगह पर सीसीटीवी कैमरे लगाने के आदेश दिए हैं। अदालत ने नगर निगम शिमला को आदेश दिए हैं कि वह अदालत को बताएं कि कितने अतिक्रमण करने वाले के लाइसेंस रद्द किए गए हैं। मुख्य न्यायाधीश ए एस सैयद और न्यायाधीश जतोसना रिवाल दुआ की खंडपीठ ने निगम को तीन हफ्ते में रिपोर्ट दायर करने के आदेश दिए हैं। वहीं निगम ने शपथ पत्र के माध्यम से अदालत को बताया कि एक सौ उनचालीस अतिक्रमणकारियों के चालान काटी वसूली है। वहीं अतिक्रमण करने वालों के लिए पाँच सौ रुपये जुर्माने का प्रावधान भी रखा है।
सोलन के बाद तीन अन्य संसदीय क्षेत्रों में भी होगी प्रियंका गांधी की रैलियाँ। जी अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव एवं प्रदेश सह प्रभारी संजय दत्त ने कहा कि सोलन के बाद पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी की हमीरपुर, कांगड़ा और मंडी संसदीय क्षेत्रों में भी रैलियाँ करेंगी। विधायक होशियार ने दिए निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़ने के संकेत, कार्यकर्ताओं के साथ की बैठक। जे भाजपा से टिकट नहीं मिलने के संकेत के बाद देहरा के निर्दलीय विधायक होशियार सिंह ने अपने निवास स्थान पर समर्थकों के साथ बैठक की। होशियार सिंह ने भाजपा और कांग्रेस के नेताओं को संकेत देने की कोशिश की कि उन्हें कोई भी कमजोर ना समझे। संकेत दिया कि अब वह भाजपा से आज़ाद हो गए हैं, वह किसी भी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। यदि कोई पार्टी टिकट नहीं देती है तो वह दोबारा बतौर आज़ाद प्रत्याशी चुनाव लड़ेंगे। संबोधन के दौरान उन्होंने इशारों इशारों में कहा कि यदि कांग्रेस देहरा से टिकट देती है तो वह कांग्रेस टिकट से भी चुनाव लड़ने को तैयार है। मजदूरों की मांगों को लेकर सीटू ने प्रदेश भर में बोला हल्ला। जे सीटू ने मजदूरों की मांगों को लेकर बुधवार को प्रदेश भर में आंदोलन किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। सीटू नेताओं ने चेताया कि अगर मनरेगा मजदूरों को श्रमिक कल्याण बोर्ड के दायरे से बाहर किया गया तो प्रदेश भर में आंदोलन करेंगे। वहीं राजधानी शिमला में भी सीटू ने आंदोलन किया और सरकार का कड़ा विरोध किया। आपको बता दें कि रामपुर, रोहड़ू, सराहन, सोलन, कुल्लू, बंजार, आनी, धर्मपुर, बालीचौकी, नगरोटा, बगवां, चंबा, हमीरपुर, ऊना में भी प्रदर्शन किया गया। किसके सिर सजेगा मिस हिमाचल प्रिंसेस का ताज? चौदह अक्टूबर को होगा फैसला। जी मिस हिमाचल प्रिंसेस 2022 का ताज की सुंदरी के सिर सजेगा, इसका फैसला चौदह अक्टूबर को होगा। शिमला के ऐतिहासिक गेयटी थिएटर में शुक्रवार दोपहर बाद तीन बजे ग्रैंड फिनाले होगा। वहीं बुधवार को ग्रैंड फिनाले के लिए चुनी गई 22 युवतियों को पार्टिसिपेंट नंबर दिए गए और रैंप वॉक की रिहर्सल करवाई गई। आपको बता दें कि अमर उजाला और गोयल मोटर्स की ओर से करवाए जा रहे मिस हिमाचल प्रिंसेस इवेंट के लिए प्रदेश भर से 22 युवतियों का चयन किया गया है। वहीं ग्रूमिंग सेशन के दौरान क्लेमेक एकेडमी के विशेषज्ञों ने इन सुंदरियों को ब्यूटी टिप्स दिए हैं। जयराम बोले 800 करोड़ की विद्युत परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे पीएम मोदी। जी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चंबा दौरे के दौरान लगभग 800 करोड़ रुपए की जल विद्युत परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। आपको बता दें कि पीएम 48 मेगावाट की चांजू थ्री पनबिजली परियोजना और 30.5 मेगावाट की देवथल चांजू जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगी। इसके अलावा हिमाचल के लिए लगभग 3000 करोड़ की प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना तृतीय चरण का भी शुभारंभ करेंगे। कश्यप बोले, आचार संहिता लगने के बाद की जाएगी भाजपा प्रत्याशियों की घोषणा। जी चंबा में प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा है कि अनदेखी के चलते कांग्रेस नेता पार्टी छोड़ने पर मजबूर हो रहे हैं। विपक्ष में हर दूसरा व्यक्ति मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहा है। कहा कि पीएम मोदी का हिमाचल और चंबा से अथाह प्रेम है।
हिमाचल में कल हल्की बारिश, शुक्रवार से मौसम साफ। जय हिमाचल प्रदेश के मध्यम एवं ऊंचाई वाले क्षेत्र में वीरवार को हल्की बारिश के आसार हैं, जबकि निचले क्षेत्र में बारिश की कोई संभावना नहीं है। वहीं प्रदेश के सभी क्षेत्रों में शुक्रवार से मौसम के साफ रहने के आसार हैं। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के निदेशक सुरेंद्र पाल ने बताया कि वीरवार को प्रदेश हल्की बारिश की संभावना है, लेकिन ज़्यादातर क्षेत्र में मौसम साफ बना रहेगा। पीएम मोदी की रैली के दौरान चंबा में बारिश के आसार नहीं है, ऐसे में रैली में इस बार मौसम खलल नहीं डालेगा। वहीं हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति, किन्नौर व चंबा जिले की ऊंचाई चोटियों ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली है। आपको बता दें कि बारालाचा दर्रा, शिंकुला दर्रा और रोहतांग दर्रा में ताज़ा बर्फबारी हुई। इससे प्रदेश में ठंडक बढ़ गई है। इससे चंबा, किलाड़, बया, साज पास पर आवाजाही बाधित है। हिमाचल में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले जयराम सरकार ने आउटसोर्स कर्मियों को दी राहत। जय चुनाव से ठीक पहले जयराम कैबिनेट ने हजारों आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए राहत दी है। मंगलवार को राज्य सचिवालय में सीएम जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में हुई बैठक में फैसला लिया गया है कि जब तक इन कर्मचारियों की भर्तियों के लिए कॉरपोरेशन का गठन नहीं होता, तब तक आउटसोर्स आधार पर कार्यरत कर्मचारी को उसके पद से निकाला नहीं जाएगा। वहीं आउटसोर्स कर्मचारियों को लेकर बनाई गई कैबिनेट सब कमेटी की सिफारिशों के अनुसार इन कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए कॉरपोरेशन बनाने को मंजूरी दे दी गई है। हिमाचल हिमाचल में तीस हजार से ज़्यादा कर्मचारी आउटसोर्स के आधार पर तैनात हैं। इसके अलावा कैबिनेट ने नौकरियों का भी पिटारा खोला है। विश्व के टॉप वैज्ञानिकों की सूची में शामिल हुए एचपीयू के डॉक्टर लखवीर। यह नालागढ़ के खिलिया गांव से संबंध रखने वाले डॉक्टर लखवीर सिंह के शोध कार्य कई बड़े प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय साइंटिफिक जर्नल में प्रकाशित हो चुके हैं। चलिए वहीं चलते हैं आज की आखिरी खबर। बद्रीपुर स्थित दवा इकाई में भयंकर आग से करोड़ों का नुकसान। यह सिरमौर जिले के बद्रीपुर में सृष्टि बायोटेक दवा इकाई में अचानक आग लगने से भारी नुकसान हुआ है। हालांकि आग लगने के कारणों का फिलहाल पता नहीं चल सका है। माना जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट से भड़की है। फिलहाल पुलिस घटना की जांच कर रही है। दमकल टीमें और राजस्व विभाग नुकसान का जायजा लेने में जुटा है। सही आकलन के बाद ही नुकसान का पता लगेगा। इस अग्निकांड में फैक्ट्री प्रबंधन को करोड़ों रुपयों के नुकसान का अनुमान है। दोस्तों, साथियों, मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी अगर थोड़ी भी पसंद हुआ हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best, जय हिंद।